Hello friends, I am Sanjay Gupta. Welcome back on Sanjay Gupta Tech School. आप देख रहे हैं C Language Video Series and इस वीडियो में जो कि लेक्चर नमबर 26 है. हम डिसकस करेंगे और बहुत सारे प्रोग्राम्स जो कि फाइल हैंलिंग से रिलेटेड हैं. तो इसमें आपको बहुत सारे फंक्शन्स के बारे में जानने को मिलेगा fscanf, fprintf, fputs, fgets, fgetc, feof, getw, putw. तो जो पिछला वीडियो था, उसमें मैंने आपको file handling के concept के बारे में बताया था. और जो भी tools, basically file handling का program implement करने के लिए required हैं वो मैंने डिसकस किये थे. और मैंने आपको एक example भी बताया था, जिसमें हमने data file में write भी किया था और data file से read किया था. So I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा और इस lecture no.25 वाले वीडियो को देखने के बाद जो अभी वीडियो देखने हैं आप lecture no.26 तो इसमें हम यह वाले जो प्रोग्राइम से हो डिसकस करेंगे and कोई भी डाउट हो, यह मेरी डीडियल से हम उससे अपने डाउट स्क्लियर गर सकते हैं. तो अब स्टार्ट करते हैं अपना पहला प्रोग्राइम. So first program कहता है read a number from user and another from file and compare them. तो अब इसमें दो input होंगे, एक तो user से, जो की console से आएगा और हमें यहाँ पर एक file already create करनी पड़ेगी, जिसमें की already एक number अविलेबल होगा. तो user जो input करेगा और जो file से number हम read करेंगे, हमें उन दोनों को compare करना है कि वो equal है या नहीं. तो user से read करने के लिए हम use करेंगे scanf और file से read करने के लिए हम use करेंगे fscanf. तो इस program को implement करते हैं. तो last video में मैंने यह सारी चीज़ा आपको बताई थी. तो यहां पर read the number from user and from file compare them. तो एक number user input करेगा, एक number file से read करेंगे और उन्हें compare करना है. तो अब यहां पर मैं एक नई file बना रहता हूँ num.txt और हमें उसको read करना है. ठीक है, अब यह जो file है वो demo folder के अंदर बनाएंगे, क्योंकि test.c जो की current program है वो भी उसी में stored है. तो यह demo folder है जो की ddry में available है. यहां पर मैं एक नई notepad file create करना हूँ. जिसका नाम है num.txt ठीक है? और इसमें मैं एक number type करना हूँ 205. मैंने इसको save किया, close कर दिया. ठीक है? तो अब ऐसा भी हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि आप जहां पर आपकी .c file है, वहीं पर आप अपनी जो file है जिसमें की data already stored है वो create करो या already available हो. तो अगर वो किसी दूसरे location पर available है तो आप क्या कर सकते हो? कि आप पूरा path यहां पर type कर सकते हैं. तो आप जैसे num.txt d drive के अंदर demo folder में available है तो मैंने यह fully qualified path यह mention किया. अब let's say आपका यह demo folder c drive में है तो आपकी .c file तो किसी और drive में है, किसी और folder में है और जो यह num.txt यह किसी और drive यह folder में है तो आप पूरा path यहां mention कर सकते हैं. तो मैं यह पूरा path यह mention कर रहा हूँ. then fp double equals tunnel यह हमें check करना होता है. then यह सारे statements erase कर रहा हूँ. तो अब हमें क्या करना है एक number user से input कराना है, और एक number file से input कराना है. तो user से input कराने के लिए अपने लिख देते हैं printf enter a number. उसके बाद जाएगा scanf %d m% n1 तो उपर मैं variable declare कर जाता हूँ n1, n2 तो n1 में जो data आएगा वो user से आ गया. ठीक है तो यहां चाहें तो एक comment भी लिख सकते हैं. reads value from user. अब हमें file से read करना है तो use करना है fscanf. तो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर आपको file से data read करना है तो आप fscanf use कर सकते हैं. तो it is similar to scanf but यहां पर आपको file pointer जो की particular file से link होगा वो हमें use करना होता है और जिस variable में data store करना है यहां पर हम comment लिख सकते है reads value from file तो अब यह जो file से data read हो रहा है यह आपको console screen पर कहीं पर दिखेगा नहीं यह internally हो जाएगा मतलब backend पर data अपने आप read ओपर आपके variable में available हो जाएगा तो further आप क्या कर सकते हैं n1 और n2 को compare करा सकते हैं और screen पर value print कराने के लिए आप लिख सकते है printf equal else आप लिख देंगे printf not equal and जो सारे operations complete हो जाएगे उसके बाद हम file को close कर देते हैं तो इस तरीके से यह जो printf scanf का combination है यह user से input करेगा और f scanf जो हमने use किया है वो user sorry file से data read करेगा and then जो आपका logic है comparison का वो मैं if kit को apply कर दिया तो अब मैं इसको execute करता हूं तो अब एक number enter करना है तो हमने file में store किया था 205 तो देखो अगर मैं 205 एंटर कर रहा हूं तो यह क्या show कर रहा है equal और मैंने यह पूरा path mention किया है फिर भी वो file को properly read कर रहा है अगर यह path कुछ और होता let's say मैंने यह लिखा demo1 तो अब इसको यह file नहीं मिलेगी क्योंकि demo1 नाम का कोई folder नहीं है तो उस case में क्या होगा यह error message show करेगा cannot open file तो यह क्यों print हुगा क्योंकि हमने यह if condition यहां पर लगाया होगा तो हमने क्या किया पहले ही if condition लगा कर validate कर लिया कि file open हुआ या नहीं अगर नहीं हुआ तो exit के through program को stop या terminate कर लिया ठीक है तो इस तरीके से आप फूरा path mention करके भी execution कर सकते हैं अब अगर मैं इसको फिर से run करता हूं और मैं कोई और number डलता हूं let's say मैंने डाला 206 तो यह क्या show कर रहा है not equal so it means दोनों cases में program properly work कर रहा है तो I hope कि अब आपको थोड़ा और confidence आया होगा तो जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है वो पिछला वीडियो जरूर से देखे lecture number 25 तो आपका file handling का base एक बार गे लिए प्रपेर हो जाएगा और उसके बाद फिर जब यह वीडियो आप देखेंगे तो इस वीडियो के जितने भी programs है वो आप properly समझ भाएगे and अगर आप इन programs को laptop या desktop पर properly implement करें तो और beneficial होगा so first program हमने complete कर लिया अब next program है read n numbers and store into a file तो यह जो n numbers है वो user input करेगा और हमें सारे के सारे numbers file में store कराने तो अभी तक हमने क्या किया last video में मैंने आपको बताया था कि हम एक number user से read करेंगे और उसको file में store कर देंगे but कई बर ऐसा भी होता है कि आप बार-बार user से data read करते जा रहे हैं और आपको उसको file में store करना है तो अभी ये काम हम बिना array के कर रहे हैं मतलब data बहुत सारा है but array use नहीं करेंगे तो array का use मैं आपको जो lecture number 27 जो next video होगा उसमें बताऊंगा तो वहाँ पर हम array में सारा data store करके उसको एक साथ file में store कर सकते हैं but अभी हम बिना array के बहुत सारे numbers को file में store करेंगे तो ऐसा हम इसले कर रहे हैं ताकि आप f printf और f scanf से familiar हो जाए so read n numbers from user and store in file चिक तो अब यहाँ पर एक ही variable होगा एक variable और use कर लेते हैं इसकी हमें requirement अभी नहीं है तो इसको erase कर देते हैं अब देखो मैं यहाँ पर एक और file का नाम लिख जता हूँ numbers numbers.txt और इसको मैंने open किया w mode में तो अब अगर अपना demo folder check करें तो मैंने देखो n के through में search करना हूँ तो num.txt तो मिल गया but numbers के नाम से कोई भी file अभी currently available नहीं है but हम जैसे इस program को run करेंगे तो numbers नाम की file अपने आप बनेगी और जो data हम उसमें store करेंगे वो वहां पर आपको मिलेगा तो यह सारी चुझे erase कर देते हैं तो अब हमें user से n numbers read करके उनको file में store करना है तो अब पहले user से पूछ लेते हैं how many numbers you want to store फाइल में आपको कितने numbers store करा हैं तो उसके according क्या करेंगे हम loop चलाएंगे तो अब यह मैंने read किया उसके बाद मैं एक loop लिखतेता हूं i equals to sorry 1 से start कर लेते हैं i less than equals to quantity i plus plus और यह जो loop हमने लिखा है यह quantity के according repeat होगा अगर quantity 10 है तो loop 10 time चलेगा quantity 15 है तो loop 15 time चलेगा तो अब आप क्या करोगे यहां लिखोगे printf enter %d number और यहां मैंने लिख जया i तो यह क्या करेगा कि बता देगा कि कौन से number input कराना है तो यह बोलेगा enter first number enter second number and so on तो number read कराने के लिखा scanf %d m %n तो जो number हम read करेंगे वो बार-बार n variable में आएगा अब हमें उसको file में store कराना है तो use करेंगे f printf चीक है अब यह जो number है यह float भी हो सकता है यह character भी हो सकता है double भी हो सकता है मतलब input किसी भी type का हो सकता है तो जैसे printf किसी भी type की value को print करा सकता है similarly f printf किसी भी type की value को process कर सकता है तो for example हम n को float ही declare कर लेते है तो अब यहां पर मैंने लिखा percent f यहां मैंने लिखा backslash percent f and then backslash n ताकि जो data हम file में store कर रहे हैं वो अलग-अलग line में जाकर store हो जाए तो यह program complete हो गया अब इसको execute करा लेते हैं तो अब यह पूछा है how many numbers you want to store तो मैंने डाला 4 अब मुझे 4 number enter करना तो देखो यह पूछा है enter first number तो मैंने डाला 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 and terminate अब अगर मैं अपने demo folder पे जाता हूँ तो demo folder में यह देखो numbers नाम की file बन चुकी है अगर मैं इसको double click करके open करूँगा तो यह values यह पर अगले हैं point के बाद 6 digits इसलिए आए क्योंकि percent f by default 6 decimal point जो decimal point के बाद values है वो process करता है तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बता रखाए कि इसको कैसे overcome करें तो आप percent point two f करके value लिख सकते हो तो आई हो कि अब आपको इसी समझ में आ गए होगी कि हम bulk का जो data है मतलब बहुत सारा data वो कैसे process करें तो loop के अंदर जो scan f है वो भी गाम कर रहा है और loop के अंदर f print f भी गाम कर रहा है और अगर आपको point के बाद limited digits जहीं है तो आप यह लिख सकते है percent point two f तो data उसके according store होगा और अभी हमने w mode use किया है इसलिए अगर मैं इस program को फिर से run करूँगा तो पुराना data erase हो जाएगा और नया data उस पर write होगा अगर आप चाते हैं कि पुराना data भी रहे और नया data भी आपका जो है वो store हो जाए तो आप w के जगे क्या use करेंगे तो इस तरीके से हमने अपना जो दूसरा program है वो भी implement कर दिया अब next है read multiple numbers from file तो अब हमने multiple numbers को file में store तो कर दिया अब हम उनको read भी कर सकते हैं तो अब जो program है वो यह है read and numbers from file but अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि आपको पता होना चीए कि file में data किस format में write किया हुआ है तभी आप उसको properly read कर पाऊगे तो जैसे हमें मालुम है कि numbers.txt में हमने float type का data store किया है तो जब हम उसको read करेंगे तो हमें float format specifier use करना पड़ेगा ताकि proper data read हो पाए तब उसको एक बार try करते हैं तो मैं date इस file को read mode में open करूँगा अब यहां पर file से data read करने के लिए मैं एक नया function use करूँगा feof अब यह क्या होता है वो अपने भी discuss करेंगे तो देखो अब feof क्या करता है feof basically check करता है कि आपका जो file है उसमें यह जो fp file pointer जो हम शिबुसे use करते वे आ रहे हैं तो file pointer automatically एक एक location चेंज करता जाता है आपने देखा होगा हमें कहीं भी file pointer को plus plus या minus minus करने की जरवत नहीं है जैसे एक number write होगा वो अगले location पर पहुंच जाता है या एक number lead होगा तो वो automatically अगले location पर पहुंच जाता है ठीक है और जैसे string के अंदर null होता है जब string terminate होती है तो null store होता है वैसे हर file के end में क्या store हो जाता है eof जिसको हम बोलते है end of file तो अब यह जो feof function है वो check करता है कि file pointer end of file पर पहुंचा या नहीं ठीक है तो अगर fp file pointer end of file पहुंच जाता है तो feof क्या return करता है true file pointer अगर end of file पर है तो यह return करता है true तो उस case में हमें loop नहीं चलाना है क्योंकि हम already end of file पहुंच चुके हैं तो अगर feof true return करेगा in case कि आपका file pointer end of file पर है तो आपको loop नहीं चलाना है तो उस true को false में convert करने के लिए हमने यह पर क्या use किया आगा है? Not. ठीक है? तो I hope कि यह चीज़ समझ में आया होगी कि file pointer end of file पर है तो f, e, o, f true return करता है बट उस case में loop नहीं चलाना है तो हमने true को क्या बना दिया? Not. ठीक है? अभी भी data है जो हम read कर सकते है ठीक है? तो file pointer जो है वो false return करेगा कि मैं अभी end of file पर नहीं हूँ file pointer अभी end of file पर नहीं है तो जब वो false return करेगा कि हम end of file पर नहीं पहुँचे है it means file में और भी data है तो हमें उसको process करना है तो it means अगर end of file sorry feof अगर false return करेगा तो उसको true बनाने के लिए again not काम जाएगा ठीक है? तो simply जब भी आपको file को end of file तब process कराना है तो आपको ये loop लिखना पड़ेगा तो loop क्या चेक कर रहा है कि अगर file pointer end of file पर पहुँच चुका है तो loop stop नहीं पहुँच आए तो loop execute होता रहेगा तो अब हमें data read करना है तो उसके लिए हम use करेंगे fscanf fp, %d, m%n तो n में data आएगा और उसको screen पर display कराने के लिए sorry %f यूज़ करना है क्योंकि float type का data है और उसको screen पर print कराने के लिए हमने क्या use कर लिया? अब इस पूरे प्रोग्राम को अगर आप देखोगे तो इसमें मैंने कहीं भी user से input नहीं लिया है सारा input file से आएगा और वो screen पर display भी हो जाएगा और loop कब तक चलेगा जब तक file pointer end of file पर नहीं पहुँच जाता तो इसको execute कराते हैं यह देखो जो हमने file बनाए थी उसमें data available है तो वो screen पर इस तरीके से display हो गया अब इसमें आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जब हमने इस program को run किया तो last वाली value दो बार print हुई ऐसा क्यों हुआ वो देखते हैं ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि numbers के अंदर जब हम cursor लेकर जाएंगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर भी एक blank line available है तो blank line available है इसमेंज यहाँ पर कोई value नहीं है तो इसमेंज वो इसको end of file नहीं मान रहा है तो वो इसको end of file नहीं मान रहा है इसमेंज जो अपना data है वो multiple times यहाँ पर process हुआ तो आप क्या करोगे जब आपकी file होगी तो आपको जो आपका cursor है वो इसी position पर available होना चाहिए तो मैंने backspace करके अपने cursor को इस position पर ले आया अब अगर मैं अपने program को execute करूँगा तो इसलिए data store करने के लिए आपको proper format यूज़ करना जुरूरी है अब आप देख सकते हो कि जो last line है वो repeat नहीं हुई ठीक है वो एक ही बार print हो रही है तो जब हम print करेंगे तो हमें properly ध्यान रखना है कि हम proper format यूज़ करें तो जो last program था उसमें slash and percent f के बाद में यूज़ ना करके पहले यूज़ कर सकते हैं ठीक है जो एक new line है blank line है वो अपने पास available ना रहे है तो इस तरीके से हम multiple values को read कर पाए then next है read a string and store into a file then next होगा read string from file and print on console तो एक बर हम f put s use करेंगे और एक बर f get s तो अब इसको भी फटाफट से implement कर लेता है तो इसको मैं बोल देता हूँ string with file तो एक बार हम write करेंगे और एक बार read कर लेंगे तो अब यहां पर file का नाम देता है str w तो अब हमें float की जगे चाहिए character array इन दोनों की requirement नहीं पड़ेगी तो इसको remove कर देता है तो file open किया उसके बाद आप लिखोगे printf इतरा string, string read होगा तो आप get us के थूँ उसको read कर सकते हैं अब हमें उसको file में पहुचाना है तो आप क्या use कर होगे fputs अब fputs चीक है आपने fputs लिखा अब fputs मतलब क्या put करना है str और किसमे fp, file point रखेंगा तो आपको इतना simple logic लिखना है यह user से input कराया और fputs के थूँ data file में चला जाएगा और file का नाम क्या है str तो अगर आपन देखें confirm कर लेते हैं कि str file है या नहीं और मैं इसमें अपना नाम टाइप करता हूँ तो यह execute हो चुका है screen पर कुछ नहीं दिखाया है क्योंकि हमने data file में store गया file में गये यह देखो str.txt अगर इसको open करेंगे तो इसमें मेरा नाम अपने लिखने अब किसी को change कर देते हैं मतलब अब हमें data file से read करना है कितना data आप max read कर सकता है वो and कहां से read करना है ठीक है and read करने के बाद आप उसको क्या करेंगे screen पर print कर देंगे तो आप लिखोगे file contains equals to % as str then अपन इसको अगर execute करते हैं तो देखो file contains equals to sunjet तो मैंने कुछ भी input नहीं किया file को read mode में open किया fget is use किया, इसने data string के अंदर उठाया file pointer के through और उसको screen पर display करा लिए तो इस तरीके से आप fputs और fget is को use कर सकते हैं file से data retrieve और store करने के लिए then next है store multiple string into a file और read multiple strings from file तो यह जो अभी program बनाया था वो एक-एक string को user से read करके file में store किया और vice versa, file से एक string को read किया और user को दिखा दिया अब बात करेंगे multiple strings की, ठीक है? तो अब यहां लिख देता है int n हमें एक loop भी चलाना पड़ेगा user से पूछ लेता है अब इस लूप के अंदर हमें user से भी input कराना है और उसको file में store कराना है तो आप लेखो के printf enter a string या आप बोल सकते है enter % the string और यहां पर आई को print करा दीजिए तो वो हर बार जैसे integer में हुआ था जो अपने last number वाला program किया था उसमें print हुआ था enter first number, enter second number तो ऐसी print होगा enter first string, enter second string then आप use कर लो get us string को read कर आने के लिए और फिर f को test str, f ठीक है तो इससे end string file में चली जाएगी अब हम file वही use कर रहे है str और मैं इसको w mode में open कर लेता हूँ तो पुराना data erase हो जाएगा और नया data उसमें write हो जाएगा तो इसको execute कराते हैं अब मैंने बोला four strings तो अब यहाँ पर वो problem आई इसने enter को skip कर दिया जो हम हर बार करते थे एक character variable बनाते थे ch और उसको use कर लेंगे यहाँ पर ch equals to get care अब यह properly strings को read करेगा तो number के बार जब character read करते हैं तो यह problem हम हर बार phase करते हैं ही compiler के साथ तो उसका solution भी मैंने आपको बता दिया है तो अब first string डालनी है तो अब मैं countries के नेम डाल देता हूंग अब यह अलग-अलग line में नहीं आए तो उसके लिए आपको क्या use करना पड़ेगा slash and use करना पड़ेगा तो आप क्या कर सकते हो एक slash यहां पर put करा सकते हैं तो हम इसको execute करते हैं फिर से मुझे name center कराने पड़ेगे तो मैं same name center कर रहा हूं sorry मैंने इक गड़बर कर दी मैंने printf लेखा जिपके मुझे f printf यूज करना था f printf fp, backslash तो अब input करवा देते हैं अपनी file open करते हैं तो यह देख सकते हो अलग-अलग line में data आ गया तो fquitters ने same line में data store किया अगर आपको इसको format करने अपने according तो आप अलग-अलग line में भी data को store करवा सकते हो तो इस तरीके से आपको समझ में आया होगा कि हम बहुत सारी strings को user से read करके कैसे file में store कर सकते हैं बट यहां पर हम हर बार के लिए loop चला रहे हैं तो इस problem का solution मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा जहां पर bulk data process करना है बट आपको loop use करने की जरवत ही नहीं है क्योंकि वहाँ पर array structure या array of structure को file में कैसे store करते हैं या file से कैसे read करते हैं वो चीज़ अपन discuss करेंगे अब देखते हैं कि file में जो बहुत सरी strings available उनको read कैसे करें तो file read mode में open होगी अब हमें user से input कराने की जरवत नहीं है और अब जो loop है वो while loop में convert होगा क्योंकि हमें नहीं पता कि कितना data file में already available है तो अभी के लिए तो पता है कि क्योंकि हमने ही write किया है बट हो सकता है कि कोई और programmer file create कर रहा है और उसने strings बहुत सरी store किये हैं और आपको बोला कि आप इसको read कर लो बट आपको नहीं पता कि उसमें कितने strings हैं तो again हम क्या use करेंगे FUR तो यह मैंने आपको अभी अभी कुर्दे पहले ही बताया था फाइल के middle में कहीं पर है तो यह return करता है false it means हमें loop चलाना है तो false के case में loop terminate हो जाता है बट हमने not लगा है तो false उसको false true में convert हो जाएगा और loop rotate हो जाएगा अब हमें file से string को read करना है तो आप लिखोगे f get s fp, sorry str, 10, fp और इनको screen पर display कराने के लिए आप लिख सकते backslash n %s str अब इसको execute करा कर देखते हैं तो execute कराएंगे तेरे को India, USA, Australia, Canada दो बार print हो रहा है तो यह वही problem है कि आपके file जो है file के अंदर last में यह देखो एक blank line है तो हमें यह जो blank line है उसको remove करना है file को save करना है और फिर इस program को जब आप वापस run करेंगे तो देखो आपका data repeat नहीं होगा तो store करते time हमें ध्यान अगना है तो हम last में backslash n put तो करते हैं ताकि new line में data चले जाए तो आप उसको file को open करके resolve कर सकते हैं ताकि last line जो है वो multiple times repeat now so इस तरीके से हमने यह भी discuss किया अब आगे बढ़ते हैं so अब है read a file and count characters and words तो अब हम एक नया method यहां पर देखेंगे fgetc तो अब हम data read करेंगे character by character एक एक character read करेंगे अब जिससे अपनी file है str.txt इसी को ले लेते है for example तो इसमें बहुत सरे characters है india, usa, aus, dana, da तो हमें उनको count करना है कि कितने characters available है और हमें words भी count करना है तो हम इसको ऐसे arrange कर लेते हैं तो बीच में space है मतलब यह word complete हुआ फिर space के बाद दूसरा word फिर space के बाद तीसरा word तो जैसी space आएगा तो एक word complete हो जाते हैं तो अगर हम space count करेंगे और उसमें plus one कर दे तो number of words आ जाएएग क्योंकि जितने space होता है उससे एक जादा word होता है हमेशा यह standard है और हम यह मान के चल रहा है कि standard के according एक ही space in between होता है तो इसको मैं आप save कर देता हूं तो यह मेरा file है जिसमें four words है और कुछ पीच में तीन spaces है तो हमें character count करने कितने और words count करने कितने तो यह मैं आपको इसलिए पता रहा हूं ता कि file के अंदर जो बहुत सारा data होता है और आपको पता ही निए कि उस format में तो आप क्या करें character by character उसको read करके process कर आए बट उस case में जो numbers है वो digits बन जाते है उसका आपको जान लगता है तो अब अपन क्या करेंगे यहां पर integer को तो हटा रहते है character use करना है और एक variable होगा ch ठीक है file str e रहेगे जिसको read करना है यह सब कुछ same होगा file को read करना है end of file तक then अब मैं आपको एक और method बताऊँगा कि यह जो while loop है इसमें हम feof को अगर remove कर दे तो हम एक और loop implement कर सकते है तो अभी तो हम इसी loop के तो इसको execute कराते है तो हम मैं use करना हूँ f get c f b f get c क्या करता है file से एक एक character read करेगा उसको ch में store करा देगा और यह काम कब तक होगा जब तक कि file pointer end of file पे नहीं पहुँच जाता है फिर हम चेक करता है if ch double equals to space तो अगर यह space के equal है single quotes में space और press करना अगर यह space के equal है तो हम space नाम का एक variable है जिसको plus plus कर देता है और उसको यहां declare कर दिया space equals to 0 और मुझे characters भी count करना है कितने है तो एक variable ले लिया count उसको 0 से initialize कर दे तो जैसी एक character read होगा तो मैं count को plus plus कर देता हूं ताकि हर character count हो जाए और अगर character space है तो वो space को plus कर देगा जब यह loop खतम हो जाएगा तब total characters तो print हो जाएंगे count के through और total words प्रिंट होंगे space के through तो मैंने लिखा words equals to %d और यहां लिख जया space plus 1 तो जितने space है उससे एक जादा word होता है इसलिए हमने ऐसा किया तो अब मैं इसको execute करता हूं तो आपको पता है कि अपनी file sqr उसमे 4 words available है तो अब इसको execute करा लेते हैं तो यह output आ गया words 4 and character 21 तो अब characters count करके देख लेते हैं कि 21 है या नहीं उसमे spaces भी include होंए तो इंडिया में 5 then space 6, 3, 9 space 10 then 3, 13, space 14 16, 17, 18 19, 20, 21 तो अगर सारे characters including space count करते हैं तो total 21 characters आपके available है इसने end of file को count नहीं किया युकि उस पर जाकर loop आपका stop हो जाएगा और इस बार जो हर बार के लिए last value repeat हो रहे थी वो भी नहीं हुई क्योंकि हमने already cursor के बाद कोई space या enter press नहीं किया then अब इसको एक और loop से अगर आप execute करना चाहें तो आप क्या लिख होगे while 1 तो यह infinite time तक execute होगा ch में character आया अब आप यहां check कर सकते है if ch double equals to eof जो character हम read कर रहे हैं अगर वो character value end of file के equal है तो loop terminate हो जाए otherwise बाग के सारे काम as it हो तो आप eof के अलावा यह वाले चीज इस तरह के logic में यूज कर सकते हैं जब आप character by character value read कर आ रहे हैं तो यह चीज भी आपको समझ में आ गई होगी अब अगले program पर बढ़ते हैं जिसमें copy करना है file को concatenate करना है तो अब अपने पास में एक file है str तो मैं एक और file बनाऊंगा जो की str का तो data है वो उसमें copy कर लेना ऐसा एक program लिखना है और concatenation भी करना है copy and concatenation of files तो अब हमें यहाँ पर दो file pointer use करने पड़ेंगा पहला तो हुआ पहला तो हुआ F1 में मैंने open कर लिया str.txt को real mode में इसको मैंने copy किया और यहां पर मैंने लिखा F2 और यहां मैं लिख रहा हूँ str1 और उसको मैंने open कर लिया right mode फिर चेक किया अगर F1 null है या फिर F2 null है दोनों में से कोई भी अगर null होता है तो हमें आगे नहीं बढ़ना है लूप को stop कर देना है ठीक है यहां पर वही logic लिखेता है F P O F F P एक एक character को read किया और read करने के बाद simply आप उसको दूसरी file में देव दिए तो F1 से data F get C के through read किया CH में और F put C के through उस CH को देव दिए F2 में ठीक है अब अपने पास में दो file से हैं उसको एक साथ close करना है तो आप लिखोगे F close all तो यह multiple files को एक साथ close कर देता है तो बहुत ही simple है देखो F1 में file str.ext को read mode में open किया जिसमें already data available है right F2 में करना है तो उसको w mode में open किया then दोनों के लिए condition पिर जब तक null नहीं मिलता F1 में क्योंकि F1 से data F2 में जा रहा है अब तक यह loop चलेगा F1 से के character read ओकर CH में आएगा और CH F2 में चला जाएगा और end of file हमें store करने की जरुवत नहीं है क्योंकि वो file अपने आप store कर दोता है तो अब अगर हम देखें पहले check कर लेका है देखो यहां str है str1 नहीं है अब अपना program execute करा लेका है अब अपना program execute करा लेका है It is showing some error let me check So fclose all is having some issues .So right now I am using fclose only so fclose f1 and fclose f2 now I am executing the program so file copy हो चुका होगा यहां कुछ भी display नहीं हुआ है तो आप चाहें तो एक message भी print करा सकते हैं loop के बाद file copied successfully क्योंकि screen पर कुछ भी display नहीं होगा files related यह देख सकते हैं str1.ext automatically create हुआ और इसमें same data available है जो कि हमने वहां से copy किया ठीक है तो इस तरीके से एक एक character आप easily अपनी file के अंदर store करवा सकते हो अब एक तरीका और है कि हम यह जो while 1 है इसको use करें और यहां पर condition apply कर दें कि छ अगर if equal है तो loop terminate हो जाए तो यह तरीका भी आप use कर सकते हो तो इसको अगर अपन execute करेंगे तो यह भी data आपका file में copy कर देगा तो जो अभी आपने देखा होगा यहां पर additional character आ गया था वो चीज़ यहां पर नहीं है तो एक-एक character अगर आपको copy करना है file के अंदर तो आप यह वाला approach which properly use कर सकते हैं तो आप loop में condition ना लगा कर उस condition को यहां पर use कर सकते हैं तो यह copy का method था अब हम concatenation देखता हैं तो concatenation में क्या करेंगे हम WKJ के file को A mode में open कर देता हैं तो अभी देखो अभी str और str1 में same data है और हमें concatenate करना है तो concatenation का मतलब होता है कि एक file का data दूसरी file के last में जाके store होता है तो अब हमें F1 का data F2 में पहुचाना है मतलब str1 में data concatenate होगा तो आपको simply W के देखे A लिखना है यह as it is रहेगा loop as it is चलेगा क्योंकि F1 से data read करना है और F2 में write करना है और already हम mode use कर चुक है A तो data last में ही जाके store होगा तो अब अगर मैं इसको execute करता हूँ और अपनी file को अगर अपन open करें तो देखो इंडिया, USA, Australia, Canada और उसके जस्ट बात एक online में वो data available तो इस तरीके से आप W mode को अगर A mode में replace कर देंगे तो आपका concatenation का जो process है वो execute है अब last बात करते हैं get W and put W की तो get W, put W basically numbers को read and write करने का काम करते हैं अब यहां भी मैं दो files create कर लेता हूँ N1, N2 N1 में data write करेंगे sorry, N1 से या N1 में data पहले write कर लेता है और इसको भी as it is here इसमें भी data write करेंगे तो पहले मैं N1 में data write करूँगा put W के through फिर उस file को close करूँगा उससे data read करूँगा और जा तो हम इस file में store कर सकते हैं या फिर उसको screen पर भी display करा तो अपन ऐसा कर लेते हैं कि एक ही file लेते हैं इसको भी erase कर लेते हैं अपने पास एक ही file available है N1.ext जिसमें पहले data write होगा और फिर उसी file से data read करके screen पर display करा और दो variable लेते हैं N1, N2 यहां पर लिखा printf इंदरा number scanner %d, ampersand, N1 तो N1 में data available हुआ अब मुझे क्या use करना है? अब put w में मुझे वो जो number है वो पास करना है और जिस file में store करना है वो ठीक तो file में data जा चुका है, file को close किया, अब मैं file को फिर से open कर लेता हूं तो fp equals to fopen और यह पूरा statement आइजटर्स करते हैं आपकर और अभी file को open करेंगे read mode में अब file w mode में है अगर वो create होगी तभी यह process चलेगा अगर यह if condition false होती है मतलब file create हो चुकी है तो हमें यह वापिस से if condition लगाने की जरुबत ही है but in case फिर भी आप इसको use करना चाहते हो तो आप यह copy करके paste कर सकते है और अब हम क्या करेंगे n2 के अंदर data read कराएगे तो n2 equals to get w और यहाँ पर file pointer और screen पर print करा देता है इसको number equals to percent d n2 तो अब देखो data मैंने किस में read किया था? n1 के अंदर और screen पर मैं data किस के तुर print करा रहा हूँ? n2 के तुर तो इससे prove हो जाएगा कि n2 में initially कुछ नहीं था but n1 की जो value थी वो हमने पहले file में write की put w के through फिर उसी file को read किया और वापिस data है वो read करके n2 में store करा देता है जो मैं input करूंगा वो n2 print करना चाहिए अब मैंने input किया 22 तो आप देख सकते हो number equals to 22 ठीक है? तो यह इस तरीके से process हुआ अब अगर आप अपनी n1 file को check करोगे तो n1 file में data readable format में available नहीं है यह automatically इसको binary format convert कर लेता है तो इसलिए मैंने ऐसा आपको किया कि आपको proof देदिया कि file में data store किया file close किया, file को फिर से read किया और किसी दूसरे variable में data store किया, getw2 ताकि आपको surety हो जाए कि data file में store हो चुका है तो इस तरीके से मैंने आपको यह बहुत सारे programs properly demo करके बताया तो एक-एक करके आप भी programs को implement कर सकते हैं कहीं भी doubt हो तो आप मुझे discuss कर सकते है and next video देखना मत बूलिएगा जिसमें मैं आपको bulk में data कैसे process होता है वो बताऊंगा और यह दो function हम देखेंगे f read, def write, इनका use देखेंगे binary files के बारे में और पढ़ेंगे so I hope कि जो भी मैंने आपको explain किया वो समझना होगा Thank you for watching this video